Hello दोस्तों, नमस्कार। G synth musica instrument learning centre Nagpur में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपका काफ़ी स्नेह, प्यार और सहयोग मुझे मिल रहा है, इसी के कारण मैं काफ़ी उत्साहित होता रहता हूँ आप लोगों को सिखाने के लिए। मैंने कीबोर्ड भी सिखाया है, मैंने गिटार के लेसन्स भी दिए, मैंने वायलिन के लेसन भी दिए और फ्लूट एज यूजुअल तो आप सीख ही रहे हैं। अब मैं आपसे थोड़ी सी बात ये करना चाहूँगा कि मुझे काफ़ी सारे सब्सक्राइबर बहुत सारे प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं, लेकिन कुछ सब्सक्राइबर ऐसे कमेंट करते हैं कि सर Koi Bhi Gana कैसे निकालें, या किसी भी गाने की शुरुआत, किसी भी गाने के नोटेशंस हम कैसे निकाल सकते हैं, या खुद से गाना कैसे निकालें। एक बंदे ने तो ये तक कहा कि सर मुझे दो महीने में बांसुरी सीखना है, दो महीने में आप मुझे एक गाना सिखा दीजिए, मुझे कॉलेज में प्रोग्राम करना है। तो दोस्तों, flute is a very difficult और डिवाइन इंस्ट्रूमेंट। ऐसा एक दो महीने में और एक गाना सीख लेने से नहीं होता, यह सुर साधना, तपस्या की बात होती है। एक अच्छा संगीत सीखने के लिए हमको टाइम देना होता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि गाना कैसे निकालें, ये गाने कैसे बनते हैं, इसको मैं आपको एक बहुत ही अच्छे एग्जाम्पल से समझाऊंगा। दोस्तों, आपने मोतियों की एक माला तो देखी होगी, बराबर है। अब मोतियों की माला दिखने में कितनी सुंदर होती है, बराबर। अब ये बनती कैसे? मोती की माला बनाने के लिए हमको एक धागा चाहिए होता है और दूसरा उसमें काफी सारे मोती चाहिए होते हैं, ठीक है। तो गाना भी इसी प्रकार होता है। वो धागा मीन्स क्या होता है? गाने का स्केल होता है, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले आपको मोती की माला की तरह गाना सीखना होगा, तो आपको क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले धागे की तरह स्केल सीखना होगा। स्केल मीन्स क्या होता है? सारे गामा पा धा निसा, रे ग धनी कोमल और म तीव्र, इतने ही स्वर होते हैं। इनका कॉम्बिनेशन, परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन आपको सीखने होंगे, ठीक है। उसके बाद दूसरी बात आती है मोतियों की। तो मोती काफी सारे होते हैं, तो ये मोती मीन्स क्या होते हैं? डिफरेंट टाइप के पैटर्न्स। कोई भी पूरा गाना एक साथ नहीं बनता है, उसमें खूब सारे पैटर्न्स यूज किए जाते हैं। आपने music प्रोडक्शन में देखा होगा, कभी स्टूडियो में जाकर के उसका ट्रैक देखिएगा गानों का, उसमें काफी सारे ऐसे पीसेस जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के गाना बनाया जाता है। तो दोस्तों, यही वो मोती है जिनको हम उस धागे में पिरोते हैं और एक एक पैटर्न बनता जाता है। और वो पैटर्न किस पर होता है? स्केल पर होता है, मीन्स धागे पर होता है। तो इस ढंग से किसी भी गाने को सीखने के लिए हमको किस चीज की जरूरत पड़ेगी? एक तो स्केल की और दूसरे पैटर्न्स की। आप लोगों को दोस्तों सबसे पहले क्या करना होगा? गाना डायरेक्ट नहीं आएगा, आपको सबसे पहले क्या सीखना होगा? पैटर्न सीखने होंगे, स्केल सीखना होगा, प्रैक्टिस करनी होगी, उसके बाद ही ना आप कुछ गाना बजा पाएंगे। यदि आप डायरेक्ट बोलोगे कि मुझे ये गाना सिखा दीजिए तो how is how it is possible.
बराबर है कि नहीं? तो आज मैं आपको बताऊंगा कि गानों में पैटर्न कैसे होते हैं। मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताता हूं कि गानों में पैटर्न कैसे रहते हैं, बहुत सारे। एक छोटा सा एग्जाम्पल देखिए, एक ट्यून है, उसमें दो तीन पैटर्न्स यूज हुए हैं। तो अब देखिए इसमें ना पैटर्न कैसे यूज हुए। पहला पैटर्न कौन सा था, दूसरा पैटर्न कौन सा था, तीसरा पैटर्न कौन सा था, चौथा पैटर्न कौन सा था, पांचवा पैटर्न कौन सा था। समझ गए दोस्तों? इस ढंग से पैटर्न को जोड़ जोड़ के गाने बजाए जाते हैं। एक और एग्जाम्पल आपको दूंगा मैं, जैसे कोई music का पीस एक आधा है, गोरी तेरा गांव बड़ा प्यारा, इसका ये एक पैटर्न है। ऐसे गाने में कितने सारे पैटर्न होंगे, बराबर है। और एक पैटर्न आपको मैं लास्ट सुनाता हूँ, काफी सारे पैटर्न है इस गाने में, जैसे हर गाने में पैटर्न्स होते हैं। अभी जैसे एक गाना सुनिए आप पैटर्न के रूप में, बराबर है। आपको समझ में आ रहे होंगे अभी कि पैटर्न कैसे होते हैं। सा रे ग रे ग प ग प ध प ध सा ग ग तक जो पहला पैटर्न बना, दूसरा पैटर्न कौन सा है इसका, जो सुर उतरते उतरते हुए आते हैं, और तीसरा पैटर्न, तीन पैटर्न इस गाने में मैंने शुरुआत में ही बजाए। तो इस ढंग से ये पैटर्न्स हो गए। दोस्तों ये जो फ्लूट है, आपको एक काम करना है। सबसे पहला काम ये करना है कि आपको कोई भी एक फ्लूट लेनी है और एक फ्लूट पर ही प्रैक्टिस करनी है। पहले आप उसके सारे गमा प ध नि सा की प्रैक्टिस कीजिए, फिर धीरे धीरे उसमें अलंकार बजाना शुरू कीजिए, फिर आगे बढ़ के अलग अलग टाइप के डिफरेंट कॉम्बिनेशंस, पैटर्न्स, फ्रेजेस बजाइए, उनकी प्रैक्टिस कीजिए। अब पैटर्न की प्रैक्टिस करने से क्या होगा, आपके फिंगर मूवमेंट फास्ट हो जाएंगे, और धीरे धीरे आपको ऑटोमेटिकली सुरों की समझ आने लगेगी। और जब सुरों की समझ आएगी तब आपकी फ्लूट थोड़ी स्वीट बजने लगेगी। धीरे धीरे आप ऑर्नामेंट्स का भी यूज करेंगे। ऑर्नामेंट्स मीन्स क्या होता है, मैं सब सारे के सारे लेसन दे चुका हूँ। कर्ण स्वर, खटका, मींड, गमक, है ना, और टंगिंग भी होता है, तुकु तुकु तू, बराबर है कि नहीं। इन सब का यूज करेंगे तब आपको एक बेहतरीन सॉन्ग आप बजाने के काबिल हो पाएंगे। और देखिए, सॉन्ग सिर्फ फ्लूट से ही नहीं होता, जब तक आप उसे रिदम पर प्ले नहीं करेंगे। अब दोस्तों आप बोलेंगे कि रिदम क्या, rhythm means beat, beat means tabla. तबले के बोल आपको मालूम होना चाहिए। कम से कम उसमें दो पैटर्न आपको याद होने चाहिए। एक पैटर्न होगा one two three four, one two three four, one two three four, और दूसरा पैटर्न है one two three one two three one two three. इन दो पैटर्न पर आप बजाइए। धीरे धीरे पैटर्न्स की प्रैक्टिस कीजिए, कॉम्बिनेशंस की प्रैक्टिस कीजिए। अब पैटर्न मीन्स क्या, आप ये बोलेंगे पैटर्न मीन्स क्या, तो पैटर्न का क्या मतलब होता है कि जो एक स्वर समूह होता है, एक ऐसा स्वर समूह या स्वरों का समूह जिसको हम बजाते हैं और जिसको बजाने के बाद एक आनंद की प्राप्ति होती है, जो सुनने में काफी अच्छा लगता है, वो एक पैटर्न, बराबर है कि नहीं। पैटर्न मतलब ऐसा कुछ पर्टिकुलर चीज नहीं है कि मैं जो बताऊंगा वो पैटर्न होगा, कुछ भी पैटर्न हो सकता है, आप खुद भी बना सकते हैं प्रैक्टिस करके। तो आपको ये धीरे धीरे आपको आता जाएगा और आप इससे धीरे धीरे सीखते जाएंगे और आपको मजा और आनंद आता जाएगा। जब तक लेकिन लय और ताल का मेल नहीं होता तब तक एक अच्छा संगीत और अच्छा सॉन्ग नहीं बन पाता है। तो दोस्तों, गाने कैसे बनते हैं, गाना कैसे निकालते हैं, नोटेशन कैसे ढूंढते हैं, इस सब की मैंने आपको एक गुरु मंत्र दे दिया है। आप इसे अपनाइए और सीखिए और एंजॉय कीजिए। और यदि आपको लगता है कि मैं आपकी कुछ मदद कर सकता हूँ तो मैं वीडियो के थ्रू आपकी मदद कर रहा हूँ। और यदि आप चाहते हैं तो आप मेरा ऑनलाइन क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी सारे लोगों को मैं ऑनलाइन क्लास के थ्रू भी सिखा रहा हूँ, मैं कीबोर्ड भी सिखा रहा हूँ, मैं गिटार भी सिखा रहा हूँ और फ्लूट भी सिखा रहा हूँ। यदि आपको लगता है तो आप मेरा क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। दोस्तों, एंजॉय कीजिए, सीखते रहिए और हमेशा लाइफ में कुछ ना कुछ नया करते रहिए। एक चीज़ ध्यान रखिए कि music is a continuous learning process, ये एक दिन में नहीं आती। Rome was not built in a day. ठीक है दोस्तों, तो आप प्रैक्टिस कीजिए और अपने कमेंट्स प्यारे प्यारे मुझे देते रहिए। Thank you.